ये एक मामूली वाकया नहीं है। मैं इसको किस तरह देखता हूँ? मैं इसको बेसिकली देखता हूँ ये इंडिया की सॉफ्ट पावर है। जो है वो दीपिका पादुकोण जो है वो भी वहाँ पे आई और उन्होंने जो फुटबॉल फैंस हैं उसके सामने जो FIFA world cup की जो ट्रॉफी थी उसको दिखाया।
ये जो ये जिस जगह वो घुसे हैं, 25 लोग इन्होंने इन्वेस्टिगेशन के लिए वहां पकड़े थे। जगह का नाम था काउंटर टेररिज्म सेंटर। अब काउंटर टेररिज्म ही मेरा मकसद, अगर वहां पे ये हालात हो जाएं तो आपकी काउंटर टेररिज्म की तैयारी के बारे में तो फिर दुआएं खैर ही हो सकती है।
India is known for its soft power, for its culture. दुनिया ने इंडिया को कल्चरली पहचाना है।
एक तो इंटरनेशनल मीडिया यहां तक कह रहा है कि चार पुलिस वाले जो है वो कत्ल हो चुके हैं, मारे जा चुके हैं।
मगर है कि शायद दुश्मन के हाथ में आपके असासे हैं, न्यूक्लियर असासे चले जाएं, which is unacceptable.
ये जमहूरियत बेसिकली Pakistan की डेमोक्रेसी एक बहुत बड़ा फ्रॉड है, एक बहुत बड़ा ढोंग है।
लेकिन दीपिका पादुकोण को पिक करना, किसी पाकिस्तानी खातून को पिक,
कितना सीरियस है भाई ये थ्रेट।
Pakistan जो है दुनिया में क्यों टीटीपी की वजह से जाना जाता है या अफगान तालिबान की वजह से जाता है? मेरा मेरे दिल को इस चीज़ की तकलीफ है।
तो उधर तो वो यार पीओ की कह रहे हैं, वो पीओ के कहते हैं हमारा, तो इधर से इधर से जान छुड़ाओगे, भागोगे तो उधर से वो मारेंगे फिर।
लेकिन why Qatar thought that they should bring Deepika Padukone in Qatar and ask her to reveal the football trophy.
नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। Hindustan Special में आपका स्वागत है। दोस्तों, अफगानिस्तान और Pakistan के बीच तनाव लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में तहरीक तालिबान Pakistan ने रविवार को Pakistan के खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट पर ही हमला कर कई सैनिकों को बंधक बना लिया। टीटीपी ने यह हमला केपीके के बन्नू कंटोनमेंट सेंटर पर किया। उन्होंने सीटीडी के एक हिस्से पर पूरी तरह से कब्जा कर लिया। तालिबान ने कुछ वांटेड आतंकियों को भी छुड़ा लिया है। तालिबान के कुछ आतंकी बन्नू कंटोनमेंट सेंटर पहुंचे और यहां पाकिस्तानी सैनिकों पर धावा बोल दिया। यहां टीटीपी के प्रतिबंधित लगभग 25 आतंकियों को गिरफ्तार कर उनसे पूछताछ की जा रही थी। अब पाकिस्तानी मीडिया सीटीडी पर हुए इस बड़े हमले से सकते में है और दूसरी तरफ Pakistan FIFA world cup mein Bharat की सॉफ्ट पावर देख हैरान परेशान है और यह चर्चा करा है कि अरब देशों ने अपना रुख पूरी तरह से Bharat की तरफ मोड़ लिया है।
अगर आपने देखा हो कि उधर जो है वो दीपिका पादुकोण जो है वो भी वहाँ पे आई और उन्होंने जो फुटबॉल फैंस हैं उसके सामने जो FIFA world cup की जो ट्रॉफी थी उसको दिखाया।
ये एक मामूली वाकया नहीं है। मैं इसको किस तरह देखता हूँ? मैं इसको बेसिकली देखता हूँ ये इंडिया की सॉफ्ट पावर है। और FIFA world cup की ट्रॉफी को अनवील करना, अच्छा मज़े की बात यह है कि इंडिया के अंदर तो फुटबॉल की टीम इंडिया की नहीं है मेरे ख्याल से, if I am not wrong, लेकिन why Qatar thought that they should bring Deepika Padukone in Qatar and ask her to reveal the football trophy? और क्यों कोई जो है वो इंग्लैंड से, अमेरिका से, कहीं और से, यूरोप से, मिडल ईस्ट से, इतने जो लोग थे वहां से क्यों नहीं किया? ये एक, this is a question, ये एक सवाल है जिसको मेरा ख्याल है समझना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर आप लोग ट्रैवल करें uh, कभी किसी में कतर एयरलाइंस पे या अमाराती पे या uh, जिस पे बाकी जो मिडल ईस्टर्न एयरलाइंस हैं उन पे ट्रैवल करें ख़ास तौर पे, तो आप देखेंगे कि बहुत सारा जो जो वहाँ पे एंटरटेनमेंट का जो स्टफ़ होता है उसमें ज़्यादातर इंडियन चीज़ें होती हैं, इंडियन फिल्में, ड्रामे, Kapil Sharma show and all that. Recently मैं अभी यूएस ट्रैवल कर रहा था तो मुझे भी, मैं भी कपिल शर्मा शो सारा टाइम देखता आया, मतलब it was all fun because हमारा कल्चर, हिस्ट्री, चीज़ें बहुत सारी सेम है, सारी बात है इंडिया के साथ। uh, और मुझे वो देख के ज़्यादा मज़ा आ रहा था एज़ कंपेयर टू कोई मैं इंग्लिश मूवी हॉलीवुड की देखूँ, मुझे नहीं वो मज़ा आ रहा था। दीपिका पादुकोण को कतर की अथॉरिटीज़ ने वहाँ पे बुलाया, फीफा ने बेसिकली बुलाया, obviously on the recommendations of the Qatar, ये नहीं है कि वो नहीं, आ, तो उसको बुला के क्या पैगाम दिया गया? पहली बात है कतर ने अपने जो ताल्लुकात हैं इंडिया के साथ ठीक किए, एक बात। दूसरा, India is known for its soft power, for its culture. दुनिया ने इंडिया को कल्चरली पहचाना है और दुनिया ने Pakistan को पॉलिटिकली एंड सिक्योरिटी वाइज पहचाना है। ये वो जो लोग हमारे, जिसे कहते हैं ना कि हमारे कारसाज हैं, जो हमारे मैकेनिक हैं Pakistan के, जो समझते हैं कि वो हमें हमारे अंदर नेशनलिज्म डालते हैं, हमारे हमें एक अच्छी कौम बनाते हैं और वो समझते हैं कि वो बहुत सियाने हैं तो बाकी ਜਿਹੜਾ ਪਚੱਤਰ ਜਿਹੜੀ बाकी अवाम ਜਿਹੜੀ है वो पागल है और बेवकूफ़ है। ये उनको पता होना चाहिए किस तरह हमने अपना कल्चर, अपनी वैल्यूज, हमने सब कुछ तबाह कर दिया। आज इंडिया जो है वो दुनिया में दीपिका पादुकोण को और हॉलीवुड, शाहरुख खान, सलमान खान, मतलब हमने इंडिया को दुनिया में पोर्ट्रे किया हिंदू, अपने आप को मुस्लिम। हम उस माइंडसेट से नहीं ना निकल पाए। हमने इंडिया को दुनिया, और अभी भी कर रहे हैं कि वो हिंदू हैं और उनको हिंदू लेंस से देखें। दुनिया उनको देख रही है कल्चरल लेंस से, दुनिया उनको देख रही है सॉफ्ट पावर से।
एक तो इंटरनेशनल मीडिया यहां तक कह रहा है कि चार पुलिस वाले जो है वो कत्ल हो चुके हैं, मारे जा चुके हैं, यहां तक उसकी एक एक न्यू, जो न्यूज आउटलेट है उसने कहा है। दूसरा, उन्होंने हैंड ग्रेनेड्स के साथ हमला किया है।
तीसरा ये कि ये जो ये जिस जगह वो घुसे हैं, 25 लोग इन्होंने इन्वेस्टिगेशन के लिए वहां पकड़े थे, जगह का नाम था काउंटर टेररिज्म सेंटर। अब काउंटर टेररिज्म ही मेरा मकसद अगर वहां पे ये हालात हो जाएं तो आपकी काउंटर टेररिज्म की तैयारी के बारे में तो फिर दुआएं खैर ही हो सकती है। अब और उसके बाद मैं बताना ये चाहूंगा कि सात उन्होंने आके सात जो वहां पे सिक्योरिटी पे खड़े थे उनकी बंदूकें छीन ली हैं। सिक्योरिटी वाले बंदूकें खड़े थे लेकर उन्हीं की छीन ली उन्होंने बंदूकें। और फिर उसके बाद ये जो लोग अंदर जिनको इन्वेस्टिगेट भी किया जा रहा था और जिन लोगों को जिन्होंने अटैक किया है, ये एक अम्ब्रेला एक ऑर्गेनाइजेशन है अंडर तालिबान, और ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने आर्मी हेडक्वार्टर पे हमला किया था, और ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने मैरियट इस्लामाबाद पे भी अटैक किया था 2007 में। तो ये कोई छोटा मोटा काम नहीं है, वो बड़े ऑर्गेनाइज्ड हैं। अब मैं ये बताना चाहूंगा कि इस वक्त खान साहब के हवाले से आपने बात की। अब खान साहब का अगर थोड़ा सा ये स्पेकुलेशन है, मेरा एनालिसिस है, इट्स नॉट कंफर्म्ड। मैं जो जो मैं मुझे जो मैं सुन रहा हूं मुख्तलिफ लोगों की बातें, तालिबान खान साहब का नाम तालिबान खान था। खान साहब सिंपथाइजर थे तालिबान के साथ। खान साहब हमेशा सॉफ्ट स्पोकन थे उनके साथ। लोग यहां तक भी स्पेकुलेट करते हैं कि क्योंकि केपीके में इनकी गवर्नमेंट है, they they are originally requesting them to uh, I mean to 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 put the pressure on the on the on the establishment. आ, आप उसकी वजह वो क्योंकि उसका इसका जो वाज़ेह सबूत यहां से मिलता है, खान साहब ने आज तक किसी चीज को कंडेम नहीं किया तालिबान रिलेटेड। खान साहब ने आज तक तालिबान के खिलाफ कोई सख्त अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए। तो लोग लोग फिर दो दो चार को जब जमा करते हैं तो उसमें लगता यही है कि द पीटीआई केपी की government they are soft they are soft with Taliban TTP. तो टीटीपी के हवाले से अब उसके बाद मैं ये देखना ये चाहूंगा कि ये ये सिर्फ एक वाकया नहीं है। सूबा सरहद के अंदर वो मुसलसल भत्ता ले रहे हैं। और जो एक और स्पेकुलेशन और एक चीज को तकरीर, ज्यादातर भत्ता और वो लेटर केपी पीटीआई के लोगों को लिखते हैं।